उसकी हालत को देखकर ओय जी कहता है कि उन्हें गिसाबूरू के भूत से छुटकारा पाने के लिए उसकी लाश का अंतिम संसकार करना होगा वो दोनों कुए में उतर कर गिसाबूरू की लाश डूढने लगते हैं और तभी उन पर उपर से पत्ते बरसने लगते हैं यह पत्ते उन पर गिसाबूरू का भूट डाल रहा होता है और दो पत्तों की नुकीली पत्ते हैं